Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। देखो, पहले तो मेरा मन था कि tujhoothimainmakkar के डे सिक्स की बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के ऊपर बात करूं, डे फाइव पर कितना लेकर आया है और कहां पहुंच गया है। यार, जब मैंने ट्विटर खोला, इंस्टाग्राम ले लो, फेसबुक ले लो, यूट्यूब ले लो, तो वहां पर एक ही चीज चल रही है कि tujhoothimainmakkar के मेकर्स ने धोखा दिया है, धोखा दिया है। बजट हमें कितना बताया और एक्चुअल बजट कितना निकला। जब से भाई भूषण कुमार की वो क्लिप वायरल हो रही है, उससे सारा भाई दूध का दूध पानी का पानी हो गया, सब कुछ पर्दाफाश हो गया है। अब देखो कौन सच्चा कौन झूठा। यहां पर मैंने जो थंबनेल लगाया है ना, टोटली उसके ऊपर बात करने वाले हैं। एक तरफ है आदि चोपड़ा और shahrukh khan, एक तरफ है भूषण कुमार और ranbir kapoor। देखो, ranbir kapoor और भूषण कुमार की फिल्म आती है भाई tujhoothimainmakkar। हमें बताया जाता है कि भाई सत्तर करोड़ बजट है, फिर बताया जाता है अस्सी करोड़ बजट है, ऐसे ही बजट बताया जाता है। और हिसाब अगर इस बजट को हम माने तो भाई फिल्म अच्छा बिजनेस कर रही है। भाई पांच दिनों में इसने सत्तर करोड़ प्लस का बिजनेस कर लिया और संडे वाले दिन तो इस फिल्म ने सत्रह करोड़ से ज्यादा का बिजनेस किया है। और डे सिक्स की अगर मैं प्रेडिक्शन मानूं तो फिल्म का प्रेडिक्शन आ रही है छह से सात करोड़ रुपए। देखो, अगर आप एक रोम कॉम की जो जॉनरा होता है ना, उस फिल्म को लेकर चलो, क्योंकि कोई एक इवेंट फिल्म नहीं है, हाई ऑक्टेन एक्शन ड्रामा नहीं है, सिर्फ रोमांटिक कॉमेडी है, रोम कॉम है। उस हिसाब से अगर फिल्म को पकड़ के चलो तो फिल्म अच्छा बिजनेस कर रही है, ठीक जा रही है, बिल्कुल सही ट्रैक के ऊपर जा रही है। पर सारी दिक्कत आ जाती है बजट की कि भाई दो सौ करोड़ का बजट क्या ये फिल्म जस्टिफाई करती है, कहां लगा दो सौ करोड़ रुपए, ये नहीं समझ आया। सिर्फ फॉरेन लोकेशन पे शूटिंग करने से ही भाई दो सौ करोड़ रुपए नहीं लगता। आज के टाइम में जो होता है ना, जो एक्शंस होते हैं, हाई वीएफएक्स होता है, उसके ऊपर पैसा जाता है। पर ये फिल्म ऐसी बिल्कुल भी नहीं है कि बहुत ज्यादा हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस हो, वो तो है ही नहीं। मतलब एक विदेश टूर तो है, हाँ मैं मानता हूं, एक अच्छा खासा लैविश घर दिखाया है वो भी मैं मानता हूं, पर यहां पर कहां लगता है दो सौ करोड़ रुपए। ranbir kapoor कितना ले जाएंगे, उनको छोड़ दो तो कोई बड़ा एक्टर नहीं है जो ज्यादा पैसे लेता हो, पर एक्चुअल में क्या है वो कुछ समझ नहीं आ रहा। अब इससे क्या होता है, पूरी की पूरी इंडस्ट्री बदनाम होती है कि भाई एक मेकर्स है अपनी फिल्म को हिट साबित करने के लिए उसका बजट को आधे से भी कम कर देता है और बोलता है हमारी फिल्म हिट हो चुकी है, सत्तर करोड़ बजट है और हमारी फिल्म इतना बिजनेस कर रही है। इससे क्या मैसेज जाता है? इससे यह मैसेज जाता है लोगों का विश्वास कम होता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपकी फिल्म का जो एक्चुअल बजट है वो सामने लेकर आओ, बताओ, ताकि लोगों को पता लगे कि भाई फिल्म कितना बिजनेस कर रही है, कितने लॉस में चल रही है, एवरेज होगी, हिट होगी, फ्लॉप होगी, वो सब कुछ बातें क्लियर होनी चाहिए। आज की जनता ये चाहती है सब कुछ क्लियर होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर पानी की तरह। अब आते हैं pathaan के ऊपर। देखो, pathaan जब से रिलीज हुई है उन्होंने साफ बताया है मोटे मोटे शब्दों में, बोल्ड लेटर में बताया कि हमारी फिल्म का बजट है 250 करोड़ रुपए, 250 करोड़ की हमारी फिल्म है, कितना कमाएगी वो जब होगा डेली के डेली कलेक्शंस आते हैं। अब दूसरी बात आ जाती है pathaan के ऊपर क्या इल्जाम लगा है कि भाई pathaan के मेकर्स ने सारे के सारे टिकटें खुद खरीदी हैं, सारे के सारे भाई हाउसफुल खुद करवाए हैं। ये सारा इल्जाम लगा है shahrukh khan के ऊपर और आदि चोपड़ा के ऊपर कि उनकी फिल्म को कोई देखने नहीं जा रहा, जो भी हो रहा है सारे लोगों को भेजा जा रहा, जा रहा है किराए पर लेकर और हाउसफुल का टैग दिखाया जा रहा है, मैं ट्रेड को खरीद लिया है, बताओ अच्छी खासी कलेक्शन बताओ, भाई कुछ नहीं समझ आता। अब देखो एक फिल्म जेन्युइन कलेक्शन कर रही है, जेन्युइन उसके जो कलेक्शंस की रिपोर्ट आ रही है, उस वो फिल्म भी ऐसे ही बदनाम हो जाती है भाई, कटघरे में खड़ी हो जाती है कि क्या pathaan भी तो ऐसा नहीं कर रही, गलत कलेक्शंस तो नहीं दे रही, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। pathaan एकदम जेन्युइन कलेक्शन रिपोर्ट कर रही है और जेन्युइन उसका बजट है। एक ये tujhoothimainmakkar ने फिल्म में सारी गड़बड़ी कर दी है, सारी गड़बड़ी कर दी है। तो ये ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना एक जो मछली होती है पूरे तालाब को गंदा कर देती है, वही भूषण कुमार ने किया है। भूषण कुमार अगर ये बिल्कुल 200 करोड़ की फिल्म है और हमारे सामने 70 से 80 करोड़ बजट पेश किया गया है, तो यार दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, ये सही नहीं है। पब्लिक को सब सच बताना चाहिए, इससे आपकी पूरी इंडस्ट्री बदनाम होती है। आने वाली फिल्में भी ऐसे ही भाई गलत मैसेज जाएगा पब्लिक के सामने। और आपको क्या लगता है ये सब सही चीज है? अपनी फिल्म को जबरदस्ती हिट करवाना, क्या जबरदस्ती सब कुछ बताना कि हाँ हम अच्छा कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, ये सब सही है? नहीं है भाई। इन दी एंड क्या होता है, जनता है सब जानती है, कहीं ना कहीं से सब कुछ सामने आ जाता है। इंटरनेट के जमाने में कुछ भी नहीं छुपा हुआ है, जो होता है एक ना एक दिन आगे आ जाता है। pathaan के मेकर्स बहुत सही कर रहे हैं, जो है जेन्युइन बता रहे हैं। फिल्म 30 लाख कमा रही है 30 लाख बता रहे हैं, 50 कमा रही है 50 कमा रहे हैं, 50 करोड़ कमा रही है तो 50 करोड़ बता रहे हैं। तो ये तारीफ करनी होगी आदि चोपड़ा की, shahrukh khan की, pathaan के मेकर्स की। भाई आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं। बाकी वीडियो में इतना ही, कुछ अच्छा लगा हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.